In gate exam you don't need to be an expert Groups में अगर कोई कठीन सवाल आ जाता है तो पूरे-पूरे दिन बच्चे उसी को solve करने के पीछे लग जाते है और कुछ बच्चे इतना समय वेश्ट करते हैं लाश्ट में बनता नहीं तो demotivate तक हो जाते हैं तो आपको बताना चाहता हूँ कि gate exam का full form यह है graduate aptitude test in engineering आरे वो aptitude test है जहापर आपके basic concepts, आपके calculation, आपका thought process चेक किया जाएगा तो कठीन सवाल नहीं बन रहे है, leave it क्योंकि majority आपके questions easy to moderate रहते हैं बहुत कम questions कठीन रहते हैं और gate exam की खासियत ही यह है कि 100 out of 100 नहीं लाना है आपको you have to be in the creams और वो तभी हो पाएगा जब आप silly mistakes avoid करते हो आप accurately चीजों को बनाते हो और आप ज़्यादा अच्छे questions बना पाते हो ठीक है, so do not worry आप focus कीजेगा more on the revision एक book से अगर 5 बार पढ़ो that is more fruitful rather than पाच book से एक subject पढ़ रहा हूँ ठीक है, चलो